Hello everyone, welcome back to Teachers Adda by Target Abhi. So मैं आप लोगों के लिए वीडियो बना रही हूँ बिहार टेट एग्जामिनेशन को टारगेट करते हुए। कंप्यूटर साइंस के बारे में जो टेट एग्जामिनेशन पात्रता परीक्षा के बारे में जो नोटिफिकेशन था उसके बारे में ऑलरेडी मैंने वीडियो बना दिया अपने चैनल पे, और आज मैं इस पर्टिकुलर वीडियो में बात करूँगी इसके सिलेबस की। तो जो सिलेबस है वो मिलता जुलता है जो बाकी के टेट एग्जामिनेशन में या फिर आप लोगों को जो भी सेंट्रल लेवल के पोस्ट आती है, पीजीटी की बात करूँ या फिर टीजीटी की बात करूँ, जितनी भी पोस्ट बेसिकली आएगी आप लोगों के इस पर्टिकुलर लाइन में, उसका ही जो सिलेबस है वो ही यहाँ पे दिखने को मिलेगा। लेकिन क्या क्या इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, कैसे आप अपनी प्रिपरेशन कर सकते हैं और कैसे हमारा चैनल इस प्रिपरेशन में आपकी मदद कर सकता है, इसके बारे में भी मैं पूरी बात करने वाली हूँ। सो क्या पढ़ें, कम टाइम है क्योंकि मार्च के आसपास आप लोग का एग्जामिनेशन हो सकता है, और क्या ना पढ़ें और पहले जो भी पढ़ा है उससे कितना पूछा जा सकता है और अगर कोई भी चीज़ें चेंजेस हुई हैं उसके बारे में कैसे आप लोगों को चीज़ें ध्यान रखनी है, उन सारी बातों के बारे में आज हम लोग बात करेंगे। सो सबसे पहले बात करते हैं इसके सिलेबस की। तो सिलेबस है कंप्यूटर साइंस सेक्शन का, बात कर रहे हैं 100 नंबर की, जो कि कहीं ना कहीं आप लोगों का पार्ट 2 कंसीडर होगा। सो देखिए सिलेबस जो है वो अच्छे तरीके से डिफाइंड है, सारी बातें इसमें करी गई है, लेकिन इतनी बातें और इतना डिटेल में चीज़ें पूछी जाती हैं क्या, इसके बारे में भी हम लोग आज डिस्कशन करने वाले हैं। तो डिजिटल लॉजिक की मैं बात करूं, सो ये one of the favourite unit मानी जाती है जब भी हम लोग टीचिंग लेवल एग्जामिनेशन के बारे में बात करते हैं, तो काफ़ी ज़्यादा हैवी भी रहता है। अब मैं आप लोगों को कंपैरिजन दे देती हूँ, जैसे कि KVS में PGT level पे जो पोस्ट आती है, ठीक है, अभी जैसे कि EMRS में PGT level पे जो पोस्ट आई थी, वहाँ पे जो सिलेबस है वो ज़्यादा रहता है टुवर्ड्स NCERT। सो जो भी चीज़ें आपके NCERT 11th 12th में दे रखी हैं, क्योंकि वो PGT post graduate teacher की पोस्ट है, तो उसके हिसाब से आप लोगों के पास में चीज़ें पूछी जाएंगी। लेकिन अगर मैं बात करूँ टेट एग्जामिनेशंस की, तो उनमें जो डिजिटल लॉजिक है, जैसे कि DSSSB का भी जो एग्जामिनेशन हुआ था, डिजिटल लॉजिक थोड़ा सा हैवी साइड पे आता है। अगर आप लोग का बिहार का जो टेट एग्जामिनेशन है पुराना वाला, उसको भी आप अगर आप लोग एक बार देखें तो उसमें भी अच्छा खासा डिजिटल लॉजिक आप लोगों के पास में पूछा गया था। सो डिजिटल लॉजिक पे अगर आप लोग एक बार पकड़ बना लेंगे ना, सो जितने भी टेट एग्जामिनेशन होंगे या फिर जितने भी एग्जामिनेशन है इस पर्टिकुलर लाइन में, वो आप लोगों के निकल जाएंगे, क्योंकि ये थोड़ा हैवी साइड पे कहीं ना कहीं पूछा जाएगा। इसके बारे में बात करूँ तो वही नंबर सिस्टम लिखा हुआ है, वही आप लोग को चारों नंबर सिस्टम जो मेन है वो आना चाहिए। उसके अंदर BCD version आना चाहिए, बाइनरी कोडेड डेसिमल ASCII आना चाहिए, आप लोग एक्सटेंडेड बाइनरी आना चाहिए, ठीक है। ग्रे कोड क्या होता है और उनके अंदर कन्वर्जन, जैसे कि बाइनरी टू ग्रे कोड, और ये सारे कन्वर्जन आप लोगों से पूछे जाने चाहिए। मैं थोड़ा सा इसको जूम आउट कर देती हूँ ताकि आप लोग को चीज़ें और दिखें। उसके अंदर कॉम्प्लीमेंट बेसिक सा है, हम लोगों ने EMRS में भी पढ़ा था, ones complement and twos complement, या फिर थोड़ा सा एक्सटेंड करके आर और R-1 complement, सभी चीज़ें पढ़ के जाइएगा। अर्थमेटिक का कहने का मतलब है जितने भी आप लोग के ऑपरेशंस होते हैं, जैसे एडिशन, सब्सट्रैक्शन, मल्टीप्लिकेशन, डिवीजन, वो आप लोग का आना चाहिए। उसके बाद में बुलियन अलजेब्रा में बात करो तो गेट्स और सर्किट से रिलेटेड बात होनी चाहिए। जो आप लोग SOP which is Sum of product and product of sum form, वो आप लोगों से पूछा जा सकता है। कैसे मिनिमाइज करते हैं आप पर्टिकुलर इक्वेशन को, वो आप लोगों से पूछा जा सकता है। और मिनिमाइज करने के लिए जो के मैप मेथड है वो आप लोगों के लिए पूछा जा सकता है। अब बात करते हैं सर्किट की। तो सर्किट बेसिकली दो तरीके के, there is a combination circuit, there is a sequential circuit. तो कॉम्बिनेशन सर्किट थोड़ा सा ज़्यादा कहीं ना कहीं फेवरेट होता है, सीक्वेंशियल सर्किट भी आएगा, इसमें क्या चीज़ ज़्यादा फेवरेट होती है वो भी मैं आपको बता दूंगी। तो इसमें आप लोगों को बेसिकली मल्टीप्लेक्सर और D multiplexer, comparator, decoder, encoder, multiplexer और डी मल्टीप्लेक्सर थोड़ा डिटेल में पढ़ें क्योंकि ज़्यादा फेवरेट कहीं ना कहीं माना जाता है। उसके बाद यहीं पर इन्होंने मेमोरी सिस्टम में लिखा है, तो मेमोरी में रैम क्या है, रोम क्या है, अलग अलग तरह की रोम मार्केट में है, जैसे ईपी रोम है, ठीक है, आप लोग के EE रोम है, तो वो सब क्या है। उसके अंदर पूरा का पूरा जो सर्किट का डिज़ाइन है, क्या क्या कंपोनेंट्स होते हैं और वो क्या काम करते हैं, जैसे कि बसेस का क्या लॉजिक है, तो थोड़ा बहुत ये चीज़ आप लोग जान लें। सीक्वेंशियल सर्किट के बारे में बात करूँ तो जो फ्लिप फ्लॉप्स हैं वो काफ़ी ज़्यादा फेवरेट माने जाते हैं। अगर उसमें SR flip flop के बारे में बात करें वो भी आ जाएगा, JK flip flop, D flip flop या टी फ्लिप फ्लॉप आ जाएगा। रजिस्टर्स प्लीज़ आप लोग एक बार पढ़ के जाएँ, टाइप्स ऑफ रजिस्टर के बारे में आप लोग एक बार जानकारी लेके जाएँ, ठीक है, कि मेमोरी बफर क्या होता है, काउंट रजिस्टर काउंटर क्या होता है, ये सब चीज़ें आप लोगों के पास में पूछी जा सकती हैं। उसी के बाद में आप लोगों के एडी और डीए कन्वर्जन टेक्निक भी आप लोगों के पास में यहाँ पे पूछी जा सकती है, सीमोस वगैरह ये चीज़ें भी थोड़ी बहुत देख के जाएं। चलिए बात करते हैं आप लोग आर्किटेक्चर के बारे में। तो वहाँ पे जो चीज़ें लिखा है और यहाँ पे जो चीज़ें लिखा है वो थोड़ी सी मैच करेंगे, क्योंकि आर्किटेक्चर और डिजिटल लॉजिक का कुछ पोर्शन मैच करता है, लेकिन जो सर्किट से रिलेटेड बातें हैं वो कहीं ना कहीं लॉजिक में, डिजिटल लॉजिक में थोड़ी हैवी साइड पे होती हैं। चलिए इसके बारे में बात करते हैं। वही सेम बात यहाँ पर भी आएगी, नंबर कन्वर्जन्स आएगा, ठीक है, एक को दूसरे में कन्वर्ट कर दें, आर्स कॉम्प्लीमेंट क्या है, R-1 complement क्या है, अलग अलग तरीके से आप लोग कैसे रिप्रेजेंट करते हो, जैसे XS3 code क्या है, हैमिंग कोड क्या है, कैसे हैमिंग कोड निकलता है, थोड़ा बहुत ये चीज़ें आप लोग देखें। माइक्रो प्रोसेसर के बारे में भी यहाँ पे बात करी जा रही है और गेट्स भी यहाँ पे डिटेल में लिखे हुए हैं, ठीक है, तो सारे गेट्स आप लोग देख लें। मैंने ऑलरेडी गेट्स से रिलेटेड वीडियो आप लोगों के पास में इसी चैनल पर बना रखा है, तो बहुत ही आसान है। उसके अंदर यूनिवर्सल गेट्स क्यों बोलते हैं, ठीक है, कोई भी गेट जैसे नैंड और नॉर है, यूनिवर्सल गेट है, क्यों है, के मैप से कैसे सिंप्लीफाई करोगे, उसमें don't care condition का क्या रोल है, तो इस सब चीज़ें हम लोग ऑलरेडी देख चुके हैं, तो आप लोग इनके बारे में बात करें। चलिए उसके बाद मैं बात करूँ तो डेटा स्ट्रक्चर, जैसे कि KVS का एग्जामिनेशन था या फिर EMRS का एग्जामिनेशन था, डेटा स्ट्रक्चर उतना ज़्यादा पूछा नहीं गया था, लेकिन यहाँ पे कहीं ना कहीं डेटा स्ट्रक्चर थोड़ा सा पूछा जाता है। तो डेटा स्ट्रक्चर्स में कितना पढ़ें, सबसे पहले तो लीनियर डेटा टाइप और नॉन लीनियर डेटा टाइप में क्या डिफरेंस है, एब्स्ट्रैक्ट डेटा टाइप, किसी भी चीज़ को एब्स्ट्रैक्ट डेटा टाइप क्यों बोलते हैं, कौन कौन से एब्स्ट्रैक्ट डेटा टाइप होते हैं, लीनियर और नॉन लीनियर पढ़ के जाएं। उसके बाद में एल्गोरिदम्स के बारे में थोड़ा सा पढ़ लें, ठीक है, कोई एल्गोरिदम कैसे, जैसे ग्रीडी अप्रोच क्या है, डायनेमिक अप्रोच क्या है, ब्रांच एंड बाउंड में क्या आ जाएगा, बैक ट्रैकिंग में क्या आ जाएगा, इसके अंदर कौन कौन सी एल्गोरिदम्स आती हैं। मैं नहीं कहूँगी कि कोई भी एल्गोरिदम बहुत डिटेल में पढ़ें, उसका कोड देखें, इतना डिटेल में सवाल नहीं आएगा, लेकिन एटलीस्ट आपको एल्गोरिदम क्या है, और क्या वो मेजर काम कर रही है, कौन सी सिंगल पेयर शॉर्टेस्ट पाथ है, कौन सी ऑल पेयर शॉर्टेस्ट पाथ है, थोड़ा बहुत ये आप लोग देख के जाए। उसके बारे में बात करेंगे हम लोग, उसकी बेसिकली कॉम्प्लेक्सिटी भी थोड़ा बहुत जान के जाएं उसके बारे में, क्योंकि प्रॉपर्टीज ऑफ एल्गोरिदम ये सारी चीज़ों में कॉम्प्लेक्सिटी भी कहीं ना कहीं आ जाएगी। देखिएगा कॉम्प्लेक्सिटी और अजमटोटिक नोटेशन, बिगो नोटेशन कौन से होते हैं, ओमेगा नोटेशन कौन से होते हैं, ठीक है, थीटा नोटेशन, ये सब चीज़ें एक बार थोड़ा सा देख के जाए। उसके बारे में बात करूँ मैं एरेज, तो एरेज यहाँ पे डिटेल में लिखा हुआ है, बहुत ज़्यादा डिटेल में एरे दो नहीं आता है, लेकिन अगर आप लोग पढ़ना चाहते हैं तो उसको पढ़ सकते हैं। जो मैंने बातें करी थी उसमें रिकर्शन बहुत इंपॉर्टेंट है, रिकर्शन का यूज़ केस भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो रिकर्शन के बारे में थोड़ी बहुत बात करी गई है। सी ये जो सिलेबस है ना वो बड़े बड़े एग्जामिनेशन का सीधे कॉपी पेस्टेड है। अब उनके ऊपर आ जाता है कि उसमें से कौन सी चीज़ ज़्यादा पूछी जाती है। अगर मैं डेटा स्ट्रक्चर्स के बारे में बात करूँ तो सिंपल लीनियर डेटा स्ट्रक्चर आप लोग अच्छे से पढ़ के जाइएगा। नॉन लीनियर में जो ट्री टाइप डेटा स्ट्रक्चर है उसमें अगर आप लोग बाइनरी ट्री पढ़ लें, बाइनरी सर्च ट्री पढ़ लें, उनके कैसे कैसे नोटेशन है वो पढ़ लें। उसके बाद में आप लोगों के पास में जो प्रीफिक्स है, इनफिक्स है, पोस्टफिक्स है, उससे क्या उसका जो रिलेशनशिप है स्टैक के साथ में अगर आप वो पढ़ लें तो वो भी अच्छा है। और बेसिकली ट्रैवर्सल एल्गोरिदम जो है, ठीक है, प्री ऑर्डर मेरे पास दे रखा है, इन ऑर्डर दे रखा है, तो मुझे पोस्ट ऑर्डर निकालना है, तो इसके ऊपर काफ़ी ज़्यादा सवाल पूछे जाते हैं, तो आप ये पढ़ लें क्योंकि यही चीज़ें बार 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 रिपीट हो रही हैं, तो अगर आप इतना डिटेल में भी नहीं जाएं तो कोई दिक्कत नहीं है। उसके अंदर थोड़ा बहुत सी प्रोग्रामिंग के बारे में पूछ लिया जाएगा, ठीक है, तो वो प्रोग्रामिंग में आ जाता है। सी यहाँ पे आप लोगों के पास में एरे के बारे में डिटेल में दिया गया है, क्यू के बारे में दिया गया, तो थोड़ा सा क्यू क्या होता है। Then बात आएगी सॉर्टिंग एल्गोरिदम की, तो सॉर्टिंग एल्गोरिदम कहीं ना कहीं सभी एग्जामिनेशन के फेवरेट हैं, तो सॉर्टिंग एल्गोरिदम्स आप लोग एक बार सॉर्ट कर ही लें कि सारी सॉर्टिंग एल्गोरिदम क्या करती हैं, इंसर्शन सॉर्ट कैसे काम करता है, सिलेक्शन कैसे करता है, बबल कैसे करता है, मर्ज कैसे करता है, क्विक कैसे करता है, क्विक में पिवट एलिमेंट का क्या रोल है, मर्ज डिवाइड एंड कॉन्कर कैसे चलेगा उसमें, ठीक है, जो इंसर्शन सॉर्ट है वो कौन सी टेक्निक के ऊपर बेस्ड है, सिलेक्शन सॉर्ट कैसे काम कर रहा है, बबल सॉर्ट कैसे काम कर रहा है, उसमें सबसे बड़ा एलिमेंट को उठा के हम लोग सबसे एंड में रख रहे हैं, ठीक है, और कॉम्प्लेक्सिटीज की देख के जाए और तीनों ही केसेस में best case, average case and worst case, तीनों ही केसेस में कहीं ना कहीं देख के जाए। सो यहाँ पे देखो यही बातें लिखी गई हैं, binary search tree, AVL tree and B tree, इसके बारे में अगर आप लोग देख लेंगे तो चीज़ें बेहतर होंगी। एल्गोरिदम्स जो मैंने आप लोगों को अभी सी में बता दिया था वही एल्गोरिदम्स के बारे में बात करी गई है। इतना डिटेल में नहीं आता कैसे रिकरेंस इक्वेशन सॉल्व करते हो, मास्टर थ्योरम, ये सब ज़्यादा चीज़ें उतनी नहीं पूछी जाती है क्योंकि वो कहीं ना कहीं नेट और गेट लेवल पे ज़्यादा पूछी जा सकती है, या फिर जो आप लोग के साइंटिफिक लेवल एग्जामिनेशन होते हैं, ग्रेड ए ग्रेड बी की जो पोस्ट होती है, कहीं ना कहीं वहाँ पर ज़्यादा पूछे जाएंगे। NP hard, NP completeness, ये सब कॉन्सेप्ट यहाँ पर नहीं पूछे जाते, दो वो लिखे हुए तो हैं, लेकिन जो NP hard, NP completeness ये थोड़ा सा और बड़े एग्जामिनेशन में, थोड़े और बेहतरीन एग्जामिनेशन में पूछा जाएगा। रही बात ऑपरेटिंग सिस्टम की, मैं आप लोगों को बता सकती हूँ कि ऑपरेटिंग सिस्टम में एग्जैक्टली वो क्या क्या पूछते हैं।
यहाँ पे जितना ऑपरेटिंग सिस्टम लिखा हुआ है वो बहुत एक्स्ट्रा लिखा हुआ है, ठीक है। ये पूरा का पूरा ऑपरेटिंग सिस्टम जो कि गेट लेवल तक पूछा जाता है ना, वहाँ के कहीं ना कहीं पूरे के पूरे सिलेबस के बारे में बात की गई है। सो ये जो बेसिक्स ऑफ ऑपरेटिंग सिस्टम है, इंट्रोडक्शन तो आपको पढ़ना पड़ेगा, टाइप्स ऑफ ऑपरेटिंग सिस्टम, क्या क्या कंपोनेंट्स हैं, ठीक है, ये आप लोग पढ़ के जाएं। तो टाइप्स ऑफ OS पढ़ के जाएं, हायरार्किकल और उसका लेयर्ड ऑर्गेनाइजेशन क्या है, इनपुट आउटपुट मेथड्स क्या और इंटरप्शन का क्या स्ट्रक्चर है, ठीक है। जैसे इंटरप्शन क्या है, क्या है इंटरप्शन, ये आप लोग देख लें एक बार। प्रोसेस के बारे में तो प्रोसेस स्विचिंग क्या है, ठीक है, ये सब थोड़ा कर्नल के बारे में थोड़ा सा पढ़ जाएं। प्रोसेस शेड्यूलिंग एल्गोरिथम के ऊपर आप लोगों के पास में सवाल कहीं ना कहीं पूछे जाते हैं। उसके अंदर ये म्यूचुअल एक्सक्लूजन टर्म क्या होती है, सेमाफोर टर्म क्या होती है, प्रोसेस सिंक्रोनाइजेशन टर्म क्या होती है, थोड़ा बहुत ये देख लें। उसके अंदर कंडीशनल एंड सर्किट रीजन्स और उनके बारे में ये थोड़ा ज़्यादा नहीं आएगा। डेडलॉक प्रॉब्लम क्या है और how can you resolve it, ठीक है, इतना अगर आपको पता है ना ऊपर ऊपर से भी तो भी चीज़ें हो जाएंगी। ये जो पोर्शन यहाँ पे लिखा हुआ है थोड़ा डिटेल में लिखा हुआ है, इसका अगर आप लोगों को एक बार से ऊपर ऊपर का भी थोड़ा बहुत पता है ना कि चलो DMA क्या है, है ना, इंटरप्ट ड्रिवन IO क्या है, ज़्यादा डिटेल में नहीं, न्यूमेरिकल बेस भी सवाल नहीं पूछा जाएगा तो आप लोगों के पास में बेहतर रहेगा। रही बात DBMS के, DBMS थोड़ा सा फेवरेट टॉपिक बन जाता है। अगेन DBMS में जो ऊपर वाला सेक्शन है वो थोड़ा सा ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एज कम्पेयर टू आप लोगों के पास में कॉड रूल्स या फिर नॉर्मलाइजेशन थ्योरी। नॉर्मलाइजेशन थ्योरी कहीं ना कहीं UGC net और गेट लेवल का टॉपिक है, सो नॉर्मलाइजेशन पर तो सवाल नहीं आते, लेकिन बेसिक कंडीशन अगर आपको पता है कि 1 NF के लिए क्या चाहिए, 2 NF के लिए चाहिए, तो that is okay. I don't think कि कोई भी सवाल आएगा और वो आप लोगों से पूछ लिया जाएगा कि इसको बताइए कि 4 NF में है या फिर BCNF में है या नहीं है। इस तरीके से सवाल थोड़ा सा मुश्किल है। चलिए, ये जो रिलेशनल मॉडल यहाँ पे लिखा हुआ है ना, ये सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ये सबसे ज़्यादा पूछा जाता है। What is the role of the primary key, what is foreign key, what is ER model, entity क्या होती है, एट्रीब्यूट्स क्या होते हैं, उनके बीच में relationship, what is cardinality, what is degree, ये आप लोगों के पास में पूछे जाएंगे, तो आप लोग ये देख लें। उसके बाद में कंकरेंसी कंट्रोल के बारे में आप लोग इसको टोटली इग्नोर कर सकते हैं, ये थोड़ा सा और डिटेल में गेट लेवल और नेट लेवल का टॉपिक है। Networking one of the favourite topic कहीं ना कहीं बनता है। नेटवर्किंग को जितना डिटेल में अगर आप लोग पढ़ेंगे, कंप्यूटर साइंस की पकड़ कहीं ना कहीं आप लोगों के पास में उतनी ज़्यादा अच्छी आएगी। चलिए, तो आप लोगों के पास है पूरा OSI model का स्ट्रक्चर आपको पता होना चाहिए, लेयर्ड बेस्ड आर्किटेक्चर जो है वो आपको पता होना चाहिए, 7 लेयर्स को क्या क्या रोल्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज दी गई हैं वो आपको पता होना चाहिए। तो चलिए बात करेंगे इसके बारे में। तो डेटा कम्युनिकेशन कंप्यूटर नेटवर्क में क्या है बेसिक, है ना, टोपोलॉजी क्या है, star topology, there is a mesh topology, there is a bus topology, what are these, right. उसके बाद में क्लासिफिकेशन कैसे करा है, पैरेलल सीरियल ट्रांसमिशन क्या होता है, ट्रांसमिशन मॉडल्स क्या क्या हैंगे, कौन कौन से चैनल्स हैं, आपकी डेटा रेट क्या है, बॉड रेट क्या है, बिट रेट क्या है, ठीक है, आपको इनकोडिंग स्कीम्स कैसे काम कर रही हैं, डेटा कंप्रेशन, ये सब बातें, ठीक है। अब ये जो चीज़ें यहाँ पे लिखी गई हैं काफ़ी थोड़े से वियर्ड तरीके से, आप लोग उनको लेयर बाय लेयर समझें कि नेटवर्क लेयर पे क्या क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी है, फिजिकल लेयर पे क्या क्या होता है, डेटा लिंक लेयर पे क्या क्या होता है। तो यहाँ पे यही लिखा गया, जैसे मैक मैक प्रोटोकॉल वहाँ पे लगेगा, ठीक है। एक्सेस एंड फ्लो कंट्रोल कहीं ना कहीं, sorry flow control and error control कहीं ना कहीं वहाँ होता है। अगर मैं नेटवर्क लेयर की बात करूँ तो आईपी के साथ में डील करता है, सब नेटिंग के साथ में डील करता है, राउटिंग के बारे में, पैकेटिंग के बारे में कहीं ना कहीं वो डील करता है। तो वही बातें यहाँ पर की गई हैं। आईपी एड्रेस के बारे में पढ़ लें, ये बेसिक क्वेश्चन आ जाता है, आईसीटी लेवल का सवाल है कि इनमें से कौन सा वैलिड आईपी है या नहीं है, ठीक है। तो बेसिक आप लोगों के पास में डेटा लिंक लेयर में क्या है, एप्लीकेशन लेयर में क्या है। इसके बाद बात करते हैं सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग की। सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग पे बहुत ही आसान सा सवाल आता है, ज़्यादा डिफिकल्ट सवाल नहीं आता। सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग अपने आप में ही थोड़ा ईजी है, थोड़ा थ्योरेटिकल साइड पे है। तो अगर आप लोग किसी भी मॉडल के स्पेसिफिकेशंस और उसके इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में जानते हैं, so you are good to go in that case. चलिए, तो सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग के अंदर थोड़ा सा इमरजेंस क्या है, अलग अलग तरीके के जो मॉडल है, वाटरफॉल कौन सा है, प्रोटोटाइप कौन सा है, स्पाइरल मॉडल में क्या होता है, उसके बाद में कोको में क्या होता है, ठीक है, कोकोमो में क्या होता है। तो ये सब चीज़ अगर आप लोगों ने पता है। सॉफ्टवेयर क्वालिटी अश्योरेंस में क्या क्या चीज़ें चाहिए होती हैं, कौन कौन से स्टैंडर्ड्स हैं जिनको मेंटेन करने की ज़रूरत है। OOPS is one of the important topic. OOPS पूछा जाएगा अच्छे से, और ऊप्स बेसिक है, आना भी चाहिए हर एक कहीं ना कहीं कंप्यूटर साइंस स्टूडेंट को। सो यहाँ पर आप लोगों के क्लासेस एंड ऑब्जेक्ट का क्या सीन है, डेटा एब्स्ट्रैक्शन क्या होगा, इनकैप्सुलेशन क्या है, ठीक है, कंस्ट्रक्टर और डी कंस्ट्रक्टर्स का क्या रोल है, उसके बाद में वही इनहेरिटेंस क्या है, ठीक है, वही एसिड वाला आपका। Then क्या बोलते हैं, पॉलीमॉर्फिज्म क्या है, then classes और मेथड्स का कैसे एक्सेप्शन आएंगे, कैसे एक्सेप्शंस को हैंडल करेंगे। उसके बाद में अगर आप लोगों के पास में वेब बेस्ड एप्लीकेशन डेवलपमेंट, ये नहीं भी आता तो कोई बात नहीं, क्योंकि अगर आप लोगों ने नोड जेएस नहीं पढ़ा, अगर आप लोगों ने गिट, इन सब के बारे में नॉलेज नहीं है, सो it's okay, कितना ही पढ़ेंगे, ठीक है। लेकिन अभी तक जो आप लोगों के 9 यूनिट देख के आए तो बेसिक थे, वो आप लोगों ने ग्रेजुएशन पोस्ट ग्रेड में पढ़े ही होंगे, राइट। सो वो चीज़ें बेसिक हैं तो वो आपको आनी चाहिए। जावास्क्रिप्ट नहीं आता तो कोई बात नहीं, दो सवाल आ जाएंगे जावा स्क्रिप्ट से। HTTP के थोड़े फॉर्म्स पता होने चाहिए, उसका सेशन, ये सारी चीज़ें हैं ना, सॉकेट सिक्योर लेयर, वो हैंडशेकिंग क्या है, ये सब चीज़ें थोड़े बारे में पता होनी चाहिए, वेब डेवलपमेंट वगैरह। थोड़ा सा XML की फुल फॉर्म थोड़ा सा पता है, थोड़े बहुत उसके एट्रीब्यूट्स वगैरह पता है, थोड़ा बहुत भी अगर आप लोगों ने पढ़ा है, so you are good to go. Theory of computation यहाँ पे लिखा तो है लेकिन ज़्यादा वो नहीं पूछा जाता। Theory of computation post graduation वालों का सब्जेक्ट है, और पोस्ट ग्रेजुएट तो उन्होंने मैंडेटरी करा ही नहीं, उन्होंने तो डिप्लोमा वालों को भी कहीं ना कहीं लिया है। सो थ्योरी ऑफ कंप्यूटेशन के बारे में बात करूँ तो थोड़ा बहुत ये पता होना चाहिए कि कौन सा फाइनाइट ऑटोमेटा किस तरह की लैंग्वेज को सपोर्ट करता है। जैसे कि फाइनाइट ऑटोमेटा रेगुलर लैंग्वेजेस को सपोर्ट करता है आप लोगों के पास में, जो आप लोगों का पुश डाउन ऑटोमेटा वो कंटेक्स्ट फ्री को सपोर्ट करता है, जैसे लीनियर बाउंडेड ऑटोमेटा वो आपका कंटेक्स्ट सेंसिटिव को करता है, ट्यूरिंग मशीन किसको करता है, अनरेस्ट्रिक्टेड लैंग्वेजेस को। सो वही चीज़ें बारे में आप लोगों के बारे में यहाँ पे थोड़ा बहुत पूछा जा सकता है। Again like I told you, थोड़ा जो TOC है वो थोड़ा सा पोस्ट ग्रेजुएशन साइड पे ज़्यादा पड़ता है अपने पास में, तो ये बहुत अच्छा सब्जेक्ट है, काफ़ी मेरा one of the favourite subject है, काफ़ी ईजी भी लगता है TOC, अगर आप समझ जाते हैं इसके लॉजिक को तो कहीं ना कहीं आसान है। तो वही बात यहाँ पे लिखी गई है, रेगुलर के कॉन्टेक्स्ट में लिखा गया है पूरा रेगुलर के बारे में, ये कंटेक्स्ट फ्री CFGs के बारे में, पुश डाउन ऑटोमेटा PDA के बारे में, then Turing machine के बारे में।
Then ये जो पोर्शन है वो अभी काफ़ी एमर्जिंग है। IoT जो इंटरनेट ऑफ थिंग्स है, पहले हम नहीं पढ़ते थे इस टॉपिक को, लेकिन अब हम पढ़ते हैं, तो इसके बारे में थोड़ा बहुत पता होना चाहिए। बेसिक IoT क्या है, ठीक है, राइट, ये सब चीज़ों के बारे में थोड़ा अगर आपको पता होगा so you are good to go in that case. Industrial internet of things, AI is something जो आजकल पूछा जाता है, लेकिन अगेन जो यहाँ पर AI है वो एक अच्छे स्टूडेंट, मतलब जो अच्छे अच्छे कोर्सेज हैं उनका कहीं ना कहीं AI है। इतना डिटेल में नहीं भी पढ़ोगे कोई बात नहीं। AI और उसके जितने भी सब ब्रांचेज हैं उनके बारे में पता होना चाहिए, जैसे ब्लॉकचेन क्या है, ठीक है, NFT क्या रोल क्या है, और अगर मैं बात करूँ न्यूरल नेटवर्क क्या है, ठीक है, रिकरेंट न्यूरल नेटवर्क क्या है, उसके बारे में अगर हम बात करें तो जैसे NLP क्या है, नेचुरल लैंग्वेज प्रोसेसिंग क्या होता है, अगर उसके बारे में हम लोग बात करें तो जैसे न्यूरल नेटवर्क में क्या क्या चीज़ है, न्यूरॉन्स का क्या रोल है। उसके बाद में यहाँ पे कितना पढ़े वो भी मैं आपको बता देती हूँ थोड़ा बहुत। Heuristic functions, problem solving, hill climbing क्या है, डेप्थ फर्स्ट ब्रेड्थ फर्स्ट जो भी ग्राफ के बेसिस होता है, थोड़ा बहुत अगर इनको आप जान लेंगे तो सही होगा। इसके बारे में आपको कहीं बहुत सारी चीज़ें मिल जाएंगी ऑनलाइन, ठीक है, अच्छी अच्छी चीज़ें जैसे कि supervise learning, unsupervised learning, reinforce learning, तो ये सारी चीज़ें इसमें भी होती हैं, ठीक है, वो सारी चीज़ें आप लोग थोड़ी बहुत पढ़ के जाएँ। ई कॉमर्स के फंडामेंटल ये बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं है, थोड़ा बहुत इंटरनेट है ना कि कब अर्पानेट का क्या रोल है, इंटरनेट कब, NSF net, ठीक है, तो थोड़ा बहुत कैसे इंटरनेट और कैसे पूरी दुनिया इवॉल्व हुई, पूरा पूरा नेटवर्क इवॉल्व हुआ, तो वो बेसिक भी पूछ लिया जाता है आप लोगों के पास में। ये भी थोड़ा इंपॉर्टेंट सेक्शन हो गया, फायरवॉल वगैरह, नेटवर्क सिक्योरिटी से रिलेटेड बात कर लेंगे हम लोग, फिशिंग अटैक क्या है, वायरसेस क्या होते हैं, वॉर्म्स क्या होते हैं, तो थोड़ा बहुत इसके बारे में जान लें। उसके अंदर मल्टीमीडिया काफ़ी इंटरेस्टिंग है, ठीक है, थोड़ा बहुत अगर इसके बारे में भी ओवरव्यू होगा तो आप लोगों के पास में चीज़ें बन जाएंगी। ओवरऑल कहने का मतलब ये है कि ऐसा नहीं कि किसी चीज़ को आप कंप्लीटली इग्नोर कर रहे हैं। अगर आप लोग किसी को बुक से पढ़ते हैं well and good, of course आप उसके रिलेटेड सवाल भी लगाएंगे, उससे रिलेटेड MCQs भी सॉल्व करेंगे तो आपका वो बेहतर हो जाएगा। किसी चीज़ को अगर आप बुक से नहीं पढ़ते, ज़्यादा कंटेंट नहीं पढ़ा है, तो थोड़ा बहुत इंटरनेट पे जाएंगे, अगर आप लोग थोड़ा सर्च करें तो आप लोग को मल्टीपल पोर्टल्स मिल जाएंगे जहाँ पे थोड़ी बहुत इन्फॉर्मेशन उससे रिलेटेड होगी, तो उसको लिख लें, थोड़े बहुत नोट्स बना लें, है ना, ताकि अगर आसान सवाल आता है, क्योंकि हमारे पास नेगेटिव मार्किंग नहीं है, तो कम से कम हम लोग अच्छा गेस वर्क तो वहाँ पे कहीं ना कहीं कर पाए। अच्छा गेस वर्क तभी काम करता है जब आपको कुछ तो पता हो एटलीस्ट उसके बारे में, अदरवाइज हम क्लूलेस होते हैं तो गेस वर्क अच्छा काम नहीं करता। अदर देन that बात करते हैं जो आपके बचे हुए 50 नंबर है उसका क्या सीन है, तो उसमें आर्ट ऑफ टीचिंग मतलब टीचिंग एप्टीट्यूड के बारे में पूछा जाएगा, then other skills. तो आर्ट ऑफ टीचिंग के अंदर वही टीचिंग एप्टीट्यूड, मैं ही आप लोगों को टीचिंग एप्टीट्यूड पढ़ाती हूँ। तो बेसिकली टीचिंग क्या है, लर्निंग क्या है, टीचिंग के कैरेक्टरिस्टिक क्या होते हैं, मैक्सिम्स क्या होते हैं, then अलग अलग तरीके की टीचिंग होती है, अलग अलग तरीके से आप लोग पढ़ा सकते हो किसी को भी।
उसके अलग कुछ विशेषताएं होंगी तो उसके बारे में आप लोग देखें। कुछ विशेषताओं में कुछ बढ़िया बातें होती हैं, कुछ खराब बातें होती हैं, तो वो सब चीज़ें आप लोग देखें। लेसन प्लान में क्या क्या होगा, क्या क्या फॉर्मेट है, कौन कौन से मॉडल होते हैं, then micro teaching का कॉन्सेप्ट क्या है, इंस्ट्रक्शन एनालिसिस, इसका मतलब इवैल्यूएशन सिस्टम के बारे में हम लोग कहीं ना कहीं बात करेंगे, इफेक्टिव क्लासरूम कैसे के बारे में हम लोग बात करेंगे, थोड़ा बहुत क्वालिटीज़ ऑफ टीचर, करिकुलम क्या है, कौन कौन से टीचिंग एड्स का इस्तेमाल करेंगे, कौन कौन से फैक्टर्स हैं जिनसे टीचिंग में प्रॉब्लम आ सकती है, कौन कौन से फैक्टर्स हैं जिससे लर्निंग में प्रॉब्लम आ सकती है, कौन कौन से इवैल्यूएशन असेसमेंट मेथड लगेंगे, ठीक है। तो ओवरऑल जितना भी टीचिंग एप्टीट्यूड आप लोग का होता है वो पूरा पूछा जाएगा, इसमें कोई भी चीज़ मिस उन्होंने नहीं करी है, ठीक है। और ऐसा भी चीज़ नहीं है कि वो कुछ मेंशन नहीं करे और पूछ ले, उन्होंने सारी पॉइंट जितना हो सकता था टीचिंग एप्टीट्यूड का पूरा का पूरा सिलेबस उन्होंने यहाँ पे मेंशन कर दिया। उसके बारे में बात करूँ अदर स्किल्स में, तो जनरल नॉलेज आपका पूछा जाएगा, इन्वायरमेंटल साइंस, ठीक है, वही बेसिक आप लोग का मैथमेटिकल एप्टीट्यूड, मैथ्स मतलब, और आपका लॉजिकल रीजनिंग, वही रीजनिंग वाला सेक्शन, ठीक है। सो जीके पूछा जाएगा, इन्वायरमेंटल साइंस है, मैथमेटिकल एप्टीट्यूड, लॉजिकल रीजनिंग। क्या आप लोग को यहाँ पे हिंदी और इंग्लिश दिख रहा है? नहीं दिख रहा है, इसका मतलब हिंदी और इंग्लिश आप लोगों से नहीं पूछा जाएगा। सो वही एक होलसम सिलेबस है और इस सिलेबस की तैयारी अगर आप लोग करना चाहते हैं तो हम लोगों ने EMRS के लिए जो बैच लॉन्च किया था वो आप लोगों के लिए हेल्पफुल रह सकता है। क्या आप लोगों को नहीं पढ़ना है EMRS का, वो रह गया पाइथन वाला सेक्शन, क्योंकि यहाँ पर पाइथन नहीं लिखा है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि पाइथन जो अपडेटेड सिलेबस है उसमें कभी आएगा नहीं या फिर कभी हो सकता है पूछे नहीं, ठीक है। So just to be on the safe side थोड़ा बहुत पाइथन आप लोग पढ़ना शुरू कर दें, क्योंकि पाइथन अगर इस एग्जाम में तो नहीं तो किसी दूसरे एग्जाम में पूछ लिया जाएगा। और एक छोटी सी टिप मैं आप लोगों को देना चाहूँगी, कभी भी अगर आप लोग एक बार सिलेबस को अच्छे से पढ़ लेंगे ना, 6 महीने लगा के, 8 महीने लगा के पूरा कंप्यूटर साइंस एक बार अच्छे से पढ़ लिया, DBMS अच्छे से पढ़ लिया, ऑपरेटिंग सिस्टम अच्छे से पढ़ लिया, डिजिटल लॉजिक अच्छे से पढ़ लिया, आर्किटेक्चर हो गया आप लोगों का, ठीक है, उसके अंदर TOC ठीक है ऊपर से पढ़ लिया, बेसिक तो आता है कम से कम, ठीक है। ये ICT का भी जो रोल है, ये इसमें आधे काफ़ी सारे कॉन्सेप्ट ICT level की हैं, ठीक है, जैसे इंटरनेट के बारे में बात हो गई, थोड़ा बहुत नेटवर्किंग के बारे में बात हो गई, नेटवर्किंग अच्छे से पढ़ लिया। सो बहुत सारे एग्जामिनेशन निकल जाते हैं। उसके बाद में आप लोगों के पास में जो अलग अलग एग्जामिनेशन हुए हैं, 5 साल जितने भी एग्जामिनेशन हुए, 7 साल मान लीजिए, ठीक है, अगर आप और अच्छा मेहनत करना चाहते हैं तो आप 10 साल के लास्ट पेपर उठा लीजिए और उनको प्रैक्टिस कर लीजिए। इतना अगर आप लोगों ने कर लिया है और अगर आपका स्मार्ट वर्क और आपका मैनेजमेंट सही है अपनी नॉलेज को लेके और एग्जामिनेशन को लेके, तो पेपर निकल जाते हैं, इतना दिक्कत होती नहीं है, ठीक है। लेकिन आपका फंडामेंटल स्ट्रांग होना चाहिए। किसी का भी गेस वर्क अच्छा तभी होगा जब उसका फंडामेंटल स्ट्रांग है। अगर आप लोगों ने किताबों से नहीं पढ़ाई करी है, किसी के नोट्स ले ली है और आप उसी से पढ़े जा रहे हैं, ठीक है, तो नोट्स तभी मतलब मैटर करेंगे जब आप लोगों ने एक्चुअल में कभी तो किताब पढ़ी हो। तो या तो आप लोगों ने कॉलेज टाइम में अच्छे से पढ़ाई कर ली हो तो आपको अभी ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ेगी, और अगर आप लोगों ने कॉलेज टाइम में अच्छे से मेहनत नहीं करी है, डिग्री ठीक है पढ़ लिए रात को और सुबह एग्ज़ाम दे दिए वाला सीन है, तो थोड़ा टाइम लें प्रिपरेशन में, है ना, फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग करें, क्योंकि फिर हमेशा यही होगा कि कुछ कुछ नंबर से एग्जामिनेशन रह रहा है आपका, ठीक है। तो एक बहुत ही मतलब थोड़ी कड़वी बात लगती है, लेकिन सच्चाई यही है। जितना अच्छे से आप लोग पढ़ेंगे तैयारी उतनी बेहतर होगी, और जितना अच्छे से तैयारी आप लोग अपने एंड से करेंगे वो आप लोग बता सकते हैं। सो अगर आप कोई भी स्पेशल क्लासेस चाहते हो बिहार टेट एग्जामिनेशन के लिए तो आप लोग मुझे कमेंट डाउन कर सकते हैं। जितने भी अच्छे कमेंट होंगे और जितने भी स्टूडेंट्स जिस डायरेक्शन में क्लासेस मांग रहे होंगे आप लोग डेफिनेटली कर सकते हैं। अगर आप लोग चाहते हैं कि थोड़ा सा डिजिटल लॉजिक और जो भी हमारे पास में TOC वाले सेक्शन हैं और नेटवर्किंग वाले सेक्शन हैं, ऑपरेटिंग सिस्टम वाले सेक्शन, अगर वो हम लोग करें अच्छे से डिटेल में तो कमेंट ज़रूर करिएगा, क्योंकि हम लोग कहीं ना कहीं बिहार टेट एग्जामिनेशन को लेके अपना जो अगला प्लान है वो लॉन्च करना चाहते हैं। अदर देन that अगर आप लोग इसके लिए कॉम्प्रिहेंसिव बैच ढूंढ रहे हैं तो आप लोग हमारे टारगेट अभी पे कंप्यूटर साइंस के बैच का हिस्सा बन सकते हैं। और कोई भी दिक्कत हो तो जो नंबर आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में दिया है उस पर आप लोग कॉल कर सकते हैं। मिलती हूँ आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में, और thank you so much for watching this video. Thank you, take care.